नमस्कार दोस्तो, StockMobers में आपका स्वागत है, दोस्तो आप मारे चैनल पे नए है तो मारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को हिट जरू कर ले, आज हम बात करेंगे फिनोलेक्स इंडस्टीज के बारे में, इस कंपनी की बात करें, दोस्तो आज की दिन मतलब चली, अश्ट्रॉल तो भाग गया, बहुत सारे टेस्टर हो सकता है कि अश्ट्रॉल के पीछे पड़े, लेकिन दोस्तो मेरे पॉइंट से, अश्ट्रॉल को अभी आप चाहे तो अवाइट कर दे, और मेरे पॉइंट से आप चाहे तो फीनोल लॉक्स के उपर फोकस बना के चल स सकते हैं, क्यों दोस्तो मैं ऐसा बोल रहा हूँ, जिसे लेटेट तो मैं आगे अपने पॉइंट से डिस्कस करूँगा है, लेकिन सबसे पहले कमपणी की 22 माई को जो है की रिजल्ट आने वाले है, उसी में जो है कि कमपणी जो की डिविडेंट भी एनाउंस्मेंट करेग तो इस हिसाब से तीसरे नंबर की कमपणी जो है कि दोस्तो फीनोलॉक्स इंडस्ट्रीज है, तो इस कमपणी को उपर आप चाहे तो फोकस बनाके चल सकते हैं, मैं साक्यों बोल रहा हूँ, जिससे लेटेट आगे हम डिसकस करेंगे, आगे अश्ट्राल के उपर दोस्तो स सेम उसी टाइप की आपको तेजी देखने को बिली, यह भी श्टॉक लगबग 5-6% की तेजी दिखाया था, हाला कि देखाया थो फिर भी 3% की आजपस क्लोजिंग दिया है, वही पर दोस्तो यह भी देखेंगे, जैसे मनलब क्या है, ओ बड़ी कमपनी दोस्तो, उसमें मन एक साल में लगबग 32% का रिटन बना के दिया है, हाँ, इस कमपनी के एक खासियद है, मतलब एक साइडवेस पैटन पे चलती है, उसके बाद एक साइडवेस पैटन, उसके बाद एक तेजी देखने को मिलती है, हाला कि दोस्तो इसमें एक निगेटिव पॉइंट है, इसमें बना के दे रहा है, आप देख सकते हैं, नहीं पे दोस्तो जो मेरा मानना है, जो मेरा पॉइंट है कि आप चाहिए, तो मतलब फिनोलक्स के ऊपर фोकस बना के चल सकते हैं, मैं ऐसा क्यों बल रहा हूँ, सबसे पहले देखेंगे, तो कमपणी जो है कि सितंबर में, म वाइनस में जाने के बाद दोस्तों जितनी भी plastic industries थी दोस्तों सब की company के मनलब number देखा जो तो खराब ही देखने को मिले यहां पर देख भी सकते हैं तो कि फ़रे number पर जो है कि Phenolox की बात कर सो तो ये भी जो है कि तीसरे नंबर की कमपणी आती ही कोई छोटी मोटी कमपणी नहीं है कमपणी की PE की बात कर सो तो Supreme Industries का और इसका PE जो है कि आपको सेम ही देखने को मिलेगा हाला कि दोस्तो जो मेरा मानना है कि इस स्टॉक में तेजी देखने को मिल सकती क्यों दोस्तो कि देखी एस्ट्रॉल के जो रिजल्ट देखने को मिले नहीं बहुत ज्यादा अपने को ना ही कमपणी के रिवेन्यू में जम्प देखने को मिले है हाला कि दोस्तो 100 करोण की आसपा 100-100 करोन की आसपाट जो है कि सुप्रिम का और जो है कि अस्टराल का दोनों को रिजल्ट देखने को मिले हैं वही पर अगर हम प्रिंस की बात करें तो अभी तक इस कमपनी की रिजल्ट डिक्लेर नहीं हुए लेकिन हाँ फिनो लगश की बात करते हैं तो 22 मारी को कमपणी के रिजल्ट देखने को मिलेंगे अलाग जो अब जो मेरा मानना है मेरा मानना यही दोस्तों कि हमने क्या बता है आप से कि सितंबर महिने में आप लगभग देखेंगे तो यह कमपणी जो है कि मनलब इसके पहले कौटर की बात करते हैं तो यह कमपणी लॉस में थी मनलब आ यहाँ पर आप देखेंगे तो 94 करोन का कमपणी को लॉस हुआ दोस्तों और अगर हम quarter की बात करें तो यहाँ पर सितंबर में company के result देखने को मिलते हैं जो कि मनलब यह मार्स से जून तक का और जून से सितंबर तक का दूसरे quarter में company जून की minus में थी उसके बाद company ने comeback किया है इस point को भी note करके चल सकते हैं अगर हम company की बात करें तो company का बहुत ज्यादा sales growth देखने को नहीं मिलता हाला कि company बहुत ज्यादा ज्यादा जो है कि बड़े बड़े दिग्जच competitor भी है profit growth की बात करें profit growth भी ठीक ठाक है CGR भी company का अच्छा है return liquidity की बात करें तो company के balance sheet देखेंगे तो company के balance sheet आपको खराब देखने को नहीं मिलेंगे यह भी company देखा ज़े तो zero debt free consider कर सकते है चारज जयर करोन के आसपास reserves भी है यहीं नहीं दोस्तों कि हम retail investor है तो मतलब कोई मतलब अपने को fast return वाली company चीन नहीं दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे तो promoter इसमें जो है कि established है मतलब नहीं वो ups and downs बहुत ही कम करते हैं मतलब किये ही नहीं आप देख सकते हैं यहाँ पर 5 quarter 6 quarter से उन्होंने same ही रखा है अभी तक मतलब उन्होंने same ही रखा है हाला कि अगर हम ओई पर 520 की बात करें तो 520 जो है कि इस quarter में माल को accumulate किये हैं रही बात अगर अगर हम डियाइस की बात करते हैं दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं डियाइस इस company में लगबग 3 quarter से buying करते जा रहे मतलब श्टॉक नीचे था दोस्तों उन्होंने जो है तो उतना ही अपसें डाउन से वन्यू देखने को मिल रहे हैं वही जो है कि net profit, operating profit में भी देखने को मिल रहे हैं हाला कि दोस्तों मतलब बहुत ज्यादा jump देखने को नहीं मिल रहे हैं उस हिसाब से अगर company के result थोड़े से मतलब जो sector के leader है दोस्तों उनको पहले अस्थान पर रखा जाएगा वही जो second number पर उनको भी रखा जाए लेकिन हां third number की बात कर सकते हैं इसके भी company के result कुछ अच्छे आ गए तो मेरे पहुंच से दोस्तों ये company एक नया high भी लगा सकती इस company की बात करते हैं तो इस company का high है दोस्तों लगबग देखा है 230 रुपए के आसप इस company का high है 14 October 2021 21 के आसपास company ने 200 के आसपास आप कर सकते company ने high लगाया वही पर नहीं दोस्तों अगर company में delivery percentage की बात करेंगे वैलूम की बात करेंगे तो यहां पर देखेंगे तो मतलब बहुती कम आपको देखने को मिलेगा हलाकि ये company अभी देखा जाए तो मतलब 187 रु है दोस्तो 40% 41% माल भी delivery में उठाया गया है यहां पर देख भी सकते हैं कि आप जो है कि बतलब 22 माई को company जो है कि board meeting से related financial results से related जो है कि discuss करेगी और company जो है कि debilent से related भी recommendation कर सकती है अभी इस stock में पने को करना क्या है सब्सक्राइब दोस्तों बताना से देखे जिनके पास पुरानी holding से जुन को अभी मतलब समझ लिजी कि loss है दोस्तों मेरे point से आप चाहे तो hold करके चल सकते company एकदम best है दोस्तों हाँ मैं इतना ही कहूंगा दोस्तों कि Prince Pipe के Cording, Astrol के Cording जो है कि return बना के नहीं देगी लेकि जितनी छोटी company उतना risk और जितनी छोटी company दोस्तों उतना ही patience भी लेके चलना होता है तो ऐसे में जिनके पास भी है तो loss में तो मेरे point से आप sell मत करें लेकिन हाँ एक important point दोस्तों कि इस company के उपर भी आप चाहे तो focus बना के चल सकते ऐसा नहीं कि हमको जो है कि Astrol ही करीदना है हाला कि अपनी जो मतलब यह company क्या होती दोस्तों आज अश्ट्रॉल के नंबर खराब आ गए और phenolox की बात कर सो उसके थोड़े से नंबर जो कि अच्छे आ गए दोस्तों तो देखा जातो उस हिसाब से मतलब अश्ट्रॉल से पैसा निकल करके कुछ हो सकता है कि phenolox में भी shift होते हुए दिख सकता है इस साब से अपने portfolio को जो कि diversity fight करके रखना होता है वहीप अगर इस company में गिरावाट होती दोस्तों तो यह stock हो सकता है कि मेरे point से 150 से 140 की बीच में जोए कि trade कर सकता है अगर company के result खराब आते है तो अगर higher side की बात कर सो तो यह stock में अगर result अच् कर सकता है जिसमें हो सकता कि थोड़ी से time भी लग सकते हैं चलिए दूस्तों वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दें चैनल को स्क्राइब कर लें थैंकि दूस्तों